बाल काटना नाई का धर्म नहीं धंधा है, जूते में पालिश लगाना मोची का धर्म नहीं धंधा है, उसी तरह ब्राह्मण को पूजा पाठ करवाना उसको धर्म नहीं है धंधा।
आपका नाम Siyaram Mahto है और नाम से पहले आप स्वर्गीय लगाते हैं और आप स्वर्ग नरक का विरोध करते हैं और आप ये मानते हैं कि स्वर्ग और नरक होता ही नहीं है।
जी होता ही नहीं। जी
इसके बावजूद आप अपने नाम से पहले स्वर्गीय लगाए हुए हैं। ये अलग बात है कि किसी का निधन हो जाता है उसके बाद उसके नाम के पहले स्वर्गीय लगता है।
देखिए, हमारा कहना है जन्म से पहले और मृत्यु के बाद कुछ नहीं है।
हम्म।
जन्म के बाद और मृत्यु से पहले स्वर्ग और नरक सब कुछ है और हमने सिद्ध किया है और छः बरस पहले से हम स्वर्गीय हो भी गए हैं।
हम्म। हम्म।
हमारा कहना है जी पाखंड जिस पर टिका हुआ है बालू के भीत पर, वो स्वर्ग नरक पर ही टिका है। स्वर्ग नरक की चर्चा हम सुनते थे तो हम सोचते थे भाई मरने के बाद स्वर्ग जाता है लोग, लेकिन उस पाखंड से स्वर्ग नरक की बात करता है, उनसे हुआ कि भाई स्वर्ग किसको भेजते हो, तो उसने कहा जो अच्छा कर्म करेगा उसको स्वर्ग भेजेंगे, बाकी को नरक भेजेंगे।
हम्म हम्म।
कलिए अच्छा ठीक बात है, लेकिन हम आज तक तो देखे हैं नेक व्यक्ति मरा उसमें स्वर्गीय लग गया कोई बात नहीं है, एक अपराधी भी मरता है तो उसमें भी स्वर्गीय लगता है, तो नरक किसको भेजते हो? तो चुप हो गया। कलिए अच्छा उससे हमको क्या लेना देना नहीं है, अच्छा एक बात बताओ, तुम स्वर्ग भेजने का काम करते हो तो स्वर्ग आना जाना बराबर होता होगा तुम्हारा, और तुम स्वर्ग का हाल चाल पूरा जानते हो, वहाँ का आता पता पूर्व दो कुछ हमको लिखा, वहाँ का कोई कॉन्टैक्ट नंबर है तो हमको दो, हम सफ़र करना चाहते हैं, खर्च जो लगे मेरा।
हम्म।
तो वो चुप हो गया। अगर कुछ रहता तो कुछ बताता हो, स्वर्ग नरक कुछ होता ही नहीं है। स्वर्ग क्या है? आप गरीब से गरीब परिवार क्यों नहीं हो, अगर परिवार में मिलकर रहता है तो वो घर स्वर्ग है, कला है तो नरक है। कि नरक वो घर है जिसके घर में सामंजस्य नहीं है, स्वर्ग वह घर है जिसमें सामंजस्य हो, धन से कोई लेना देना नहीं है। इसलिए स्वर्ग नरक है तो जिंदा में है, मरने के बाद दलीली है।
लेकिन वो लोग तो मरने के बाद वाले स्वर्ग नरक की बात करते हैं।
हाँ, तो उसका तो व्यवसाय न है।
हम्म।
हम कहते हैं जैसे बाल काटना नाई का धर्म नहीं धंधा है, जूते में पालिश लगाना मोची का धर्म नहीं धंधा है, उसी तरह ब्राह्मण को पूजा पाठ करवाना उसको धर्म नहीं है धंधा है। आ इसी पर वो टिका हुआ है, वो ऐसे नहीं बताएगा तो कैसे काम चलेगा उसका। हम्म,
आपका नाम सियाराम है।
हम्म,
अब बहुत सारे दर्शक हैं जो आपके पक्ष में भी है और विपक्ष में भी है।
हम्म, हम्म, होगा ही।
कुछ लोगों को अच्छा लगता है, कुछ लोगों को बुरा लगता है। जिनको बुरा लगता है वो सवाल करते हैं कि आप ब्राह्मणी व्यवस्था का विरोध क्यों करते हैं, जबकि आपका नाम सिया राम है? उनका कहने का अर्थ होता है कि जो सिया यानी सीता, राम मतलब भगवान, राम भगवान, तो उनके नाम से संबंधित आपका नाम है और आप इस तरीके का काम कर रहे हैं, तो ये तो आपके नाम से शोभा नहीं देता है कि आप ऐसा काम कर रहे हैं।
देखिए, वो नाम भगवान अपने को कहा है और लोगों को धोखा देने का काम किया है।
हम्म।
और मैं जो नाम रखा है उस मुताबिक चलते हैं। हम आज तक किसी को धक्का देकर दो रुपया नहीं लिए हैं, सही बात बता कर लेते हैं।